आपकी आवाज पर बोले रागव चड़ा पहले भी कई बार नेताओं के खिलाफ लाया गया है नोटीस ऐसे नेताओं की लिस्ट में शामिल होने पर गर बीजेपी ने अपने लोगसवास सांसदों को जारी किया वेफ साथ से लेके 11 अगस तक सदन में मौजूद रहने का आदेश दिल्ली सिवा बिल को लेकर विपक्ष के विरोध पर अनुराक ठाकूर का पलड़वार कहा कि उनके पास तरक तत्त है नहीं देश को किया भम्रित संसद में इंडिया गडबंधन के नेताओं के मीटिंग राजसवा में नेता विपकष खरगे के दफ्तर में आगे की रणीती पर चर्चा दिली हाई कोड का केंदर, एसी और कई विपक्षी दलों को नोटिस राजनेतिक पार्टियों के नाम में इंडिया के इस्तमाल पर रोख को लिकर या चिका सुप्रिम कोड में मनिश सिसोधिया की बेल पर अब 4 सितमबर को सुनवाई ED और CBI को जवाब दाखिल करने का दिया समय सुप्रिम कोड की कलकता हाई कोड की पोर्ट प्लेयर बेंच के आदिश पर रोख अंडबान के मुख्य सचीप के सस्पेंशन और LG पर जुर्माने का वामला सुप्रिम कोड का यस बैंक फाउंडर राना कपूर की जमाना तिवचार करने से इनकार कहा की मनी लॉंडरिंग के केस से फानेंशल सिस्टम को ढिला किया नू हिंसा पर सरकार का एक्शन जारी तावडू इलाके में चला बुल्डोजर रोहिंग्या मुसल्मानों के अवैत कब ज़तवस्त नू दंगे में रोहिंग्या के भी शामिल होने का शक आरुपियों से पुलिस पूछताच कर रही है नू हिंसा के मामले में बिट्टू बजरंगी पर फरीदाबाद में एक अगस्त को डाबुआ थाने में दर्च हुआ केस नू हिंसा में अब तक पचपन एफायार दर्च पुलिस ने 141 आरुपियों को गिरफतार किया नू में सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर तीन लोगों पर एफाया शायद आदिल और शायर गुरूं घंटाल पर केस दर्च नू के एसपी वरू सिंगला का विवानी ट्रांसफर हुआ आईपियस नरेंद्र बिरजानिया को नू का निया एसपी बनाया गया हर्याना के नू में कर्फियों के बीज बढ़ाए गई सुरक्षा पैलेमेरिट्री फोर्स के जवानों ने फ्लैग मार्च निकाला वारानसी के ग्यानवापी परिसर में एसाई सर्वे दोपैर में रोका गया सर्वे एसाई टीम के साथ हिंदू पक्षकार चार महिलाए पहुची अन्य पक्षकारों के साथ वकील भी सर्वे में शामिल हुए एसाई सर्वे पर बोले हिंदू पक्षकार सुहन लार डियम ने नई लिस्ट में मेरा नाम जोडा सुधित तिरपाथी विश्नु शंकर और हरिशंकर जैन विशामिल वरानसी में ग्यानवापी परिसर के आसपास कड़ी सुरक्षा पुलिस ने वेरिकर्डिंग करके समाला मोर्चा एसाई सर्वे पर इलावाथ हाई कोर्ट की टिपपणी धाची को बिना नुकसान पहुचाए सर्वे दोनों पक्ष के लिए फायदमंद निचली अदालत को फैस्टा करने में मिलेगी मदद काशी विश्णाद धाम में चार से लेके साथ अगस तक मोबाइल फोन ले जाने पर रोक लगी सोशल मीडिया पर रखी जाएगे निगरानी मुसलिम पक्ष की दलिल एसाई सर्वे से पूरे मामले पर पढ़ सकता है असर परिसर में खुदाई की भी जताई आशंका पियम मोदी ने बिहार के इंडिये सांसोतों के साथ एकी मीटिंग कहा कि बिहार में बहुत संभावना है सांसोतों को चुनाओं में जीत का दिया मंत्र का की विकास और लाभारती सबसे हैं कि मोदी ने विक्सित पुर्वत भारत के सबने का जिक्र किया का कि बिहार की भूमी का एहम है बीजेपी नेता गजंदर शिखावत के बयान पर बुले राजस्थान के सिम अशोग गैलोट का कि मेरे एक पैर में तीन और दूसरे में हेरलाइन फ्रैक्चर अशोग गैलोट ने का कि मैं सिटी स्कैन और एक्स्रे बीजेपी नेताओं को भेज दूँगा केंदर मंतरी की ये टिपपणी शर्मनात गैलोट के चोट को लेकर की टीपणी कहाता की कोट जाने के टर से पैरों में बादी है पठी लाल डائरी में बैवब गैलोट का नाम बीजेपी ने खोला मोर्चा कहा किये सीम के बेटे की कर्टूत का खुलासा हुआ लाल डारी के मामले पर गजेंदर शिकावत कातन जबी तो राजस्तान सरकार के घुटालों की कई रंगिन डारी आएंगे ममता बैनर जी का बयान देश को बेरोजगारी और सांपरदाइक हिंसा से बचाएगा इंडिया एलाइंस ममता सरकार पर बरसे शुबंदो अधिकारी कहा कि प्रदेश में बेरोजगारी व्यापत 12 साल में एक भी नया एरपोर्ट नहीं बना बिहार बीजेपी चीफ का सीम नितीश पर आरोप प्रदेश में क्राइम बड़े हैं शराब माफियाओं का बोल बाला लेकिन सीम चुप हेट स्पीच के खिलाफ समाजवादी पार्टी ने मुंबई में आकरोश मोर्चा के आयोजन किया बड़े मेमाने पर पार्टी कारे करता शामिल हुए आकरोश मोर्चा को संबोदित करते हैं अबु आजबी ने लगाया अरुप का कि हिंदू और मुस्लिम समाज के बीच भायचारे को खतम करने की कोशिश माराश्ट सरकार का एक बड़ा फैसला राज़ सरकार के अस्पतालों में अब मुफ्त होगा इलाज मुंबाई के जुजे हॉस्पिटल पहुंचे सीम शिंदे और डिप्टी सीम अजीत पवार आर डारेक्टर अनितिन दिसाई को दी अर अंतिम शंधान चली छाड़कर्ण में प्रतियोगी परिक्षा बिल 2023 पास सीम हिमन्त सोरेन बोले हम नहीं चाहते हैं चातरों को पहले की तरह संकट का सामना करना बड़े दिले में कॉंग्रेस आला कमान से मुलाकात के बाद बोले डीके शिफ्गमार कॉंग्रेस के कनाटक मॉडिल को देश में लागू करने पर हुए चर्चा कॉंग्रिस चिफ खरगे का ट्वीट लिखा कि पिछले पास साल में सिर्फ 12,20,000 लोगों को मिली है चौप हैदरबाद में कॉंग्रिस कारेकर्ताओं का जोरदार प्रदशन सरकार से बार्ण प्रवावित लोगों की मदद करने की मांग दिल्ली की पट्याला हाउस कोट ने पहलवान बजरंग पुनिया को किया तलब 6 सितंबर को पेश होने को कहा खुष्टी कोच एनरेश धाया ने दर्च कराया है आपराधिक मानहानी केस दस मई को जंतर मंतर पर अपने खिलाफ अपमान जुनक टिपनी को लेकर की तिश्काया हवیت खनन के मामले में इनज्यूटी पैनल की जार्च को बरजभूशन ने मताया फर्जी का कि मेरे खिलाब किया जारा है दुष्परचार ठाने में कॉलेज में इन्सीसी केड़ेट्स को बीचने का वीडियो आया सामने सीनियर केड़ेट्स ने जूनियर केड़ेट्स पर बरसाए डंडे वीडियो वारिल होने के बाद कॉलेज में मचा हड़कम पर प्रिंसिपल ने कहा कि केड़ेट से बातचीत करने के बाद आरोपी सीनियर पर कारवाई कॉलेज की पिंसिपल ने चात्रों के घरवालों से की अपील का कि अपने बच्चों को NCC से दूर ना रखें पिटाई करने वालों को माफ नहीं करेंगे कॉलेज की पिंसिपल ने कहा कि वीडियो में पिटाई करता दिख रहा है शक्स टीचा नहीं इस तरह का वेवारन नहीं होगा बरताश्ट दिली से ग्रह मंतरी शाने सहरा रिफंड पोर्टल के जरिये दी बड़ी सौगा सहकारी समतियों के जमाकरताओं को टांसफर की गई राशी अमिश्या ने कहा कि 112 लावारती को 10-10 हजार रुपे की पहले किश्ट टांसफर हुई है अब तक 18 लाग लोगों ने पोर्टल में रेजिस्टेशन कराया दिली की फ्लाट महिला लावारती के पतरों को पी-म ने ट्वीट किया लिखा कि विदेश मंत्री को लेटर सौप कर आवास मिलने की खुशी की चाहर अस्ताना में चौथा भारत कजाकिस्तान सेक्योटी डायलोग टिप्टी एनसे विक्रम मिस्तरी की कजाक प्रतिनिती मंडल के साथ बात चीत हुई गांधी नगर में हेल्थ मिनिस्टर जी-20 मीटिंग की तैयारी तेज केंदर स्वास्त मंत्री मंसुप मंडाविया कल करेंगे समिक्षा बैठक केंदर मंती हर्दिप सिंग पूरी का बयान का कि दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है देश केंदर सरकार ने लैप्टॉप, टैबलेट और कंप्यूटर के आयात पर लगाई रोक मेकिन इंडिया के तहट धरिलो उतपादग को बढ़ावा देना मकसद जमो किश्मीर के पुलवामा में एनाईए की रेट दो जगों पर ली तलाशी टेरर फंडिंग केस में चापे मारी सीमा हैदर घुसपैट केस में सशत्सतर सीमा बलका एक्शन एक इंस्पेक्टर एक हेड कॉंस्टेबल को किया सस्पेंट जाच में लापर भाई कारोग मैंगलूरू में अगनी वीर बैश की पासिंग आउट परेड एससी सेंटर में जवानों ने दिखाई दक्षता कुलाम से लापता सेना का जवान शे दिन बाद मिला जवान की माने जताएं खुशी सेना को दिया धन्यवाद पटना एरपोर्ट पर इंडिगो के विमान की अमर्जनसी लैंडिंग उडान के तीन मिनट बाद ही एक इंजन में खरावी दिल्ली जारा था प्लेन जयपूर एक्सपेस में फाइरिंग के मामले में आरपी एफ के इंक्वारी टीम ने बारा लोगों के बयान दर्ज किये पांश यातरी साथ रेलवे स्टाफ रूदर प्रयाग में भारी बारिश गौरी कुन के पास लैंड्स्राइड में तीन दुकाने बही एंडियारिफ स्टियारिफ के तीम तैनाथ फ्लैश फ्लेट के दोरां दस देजादा लोग लापता खोजबीन में जुटा है प्रशासन आप्दा प्रबंदर नदिकारी ने दिजानकारी इमाचल में बारिश लैंड्स्राइड से 330 सड़के बंदर इतिन गटकरी ने दिया 400 करोड टी डव्लोडी मंतरी विक्रामधिति सिंग ने दिया धन्यवाद और इस्सा के कटक में उफान पर महानदी आसपास के इलाकों में लोगों को प्रशासन ने लड़ किया जमो कश्मीर के डोडा में एक आर्मी जवान से दो लोग चिनाव नदी में डूबे इंडियारिफ की और पुलिस की टीम ने रस्क्यू आपरेशन चलाया अंतिम सथकार में गए थे दोनों युवा के नदी में 39 समय तेज़ धार में पैर फिसलने से हासा हुआ ATS ने संदिक दातंकी को मुरादवास से गिरिफतार किया हिजबल का बताया चाराया आतंकी गिरिफतार संदिक दातंकी किसी बड़ी साधिश को अंजाम देने की फिराक में था फिलाल ATS की टीम कर रही है पूछताज फिरुदाबाद में जाज कर लॉट्रे सब इंस्पेक्टर की घात लगाए बदमाशों ने गोली मारकर हत्या की पुलिस बदमाशों की तलाश में सब इंस्पेक्टर के गर्दन के पास गोली लगी थी जिला अस्पताल में इलाच के दोरान मौत हुई मैंगलूरों में हत्यार दिखाकर वाहन चालक के साथ लूट पूरी वार्दा सीसीटीवे में कैद हुई बाइक सवार दो बदमाशों ने वाहन चालक को रोका धारदार हत्यार दिखाकर मुबाइल और पर्स लेकर हुए फरार नाकपुर सेंटर जेल में एक कैदी के साथ लेंगिंग अत्याच शार खबर सामने आने के बाद जेल में मचा हरकम फुलिस ने आरोपी को किया गिरफतार पूरे मामले की जांच चारी पंजाब के लोधियाना में साइकल फैक्ट्री में लगी भीशन आग मौके पर पहुँची फायर विगेट की टीम कड़ी मश्रकत के बाद आग पर काबू यूपी के नॉइडा में एक सोसाइटी का लिफ्ट तूटने से महिला की मौत लिफ्ट का ताठ तूटने से हुआ हास्सा आठवी मंजिल से सीधे नीचे गिरी सोसाइटी की मेंटेनिस कंपनी के डारेक्टर अपार्टमेंट ओनर्स असोसियेशन पर एफ आई आर फेसिलेटी मैनेजर और लिफ्ट कंपनी पर भी केस कुलकता में ट्रक की टकर से बच्ची की मौत नाराज लोगों ने हंगामा तोड़ फोर की हंगामा कर रहे हैं लोगों पर फुलिस ने लाटी चार्ज के आसोगैस के गोले भी दागे मैंगलूरू में माबापनी की दो बेटी की गला दबा कर हत्या फिर खुद पंखे से लटक कर जान दी पुलिस जाच कर रही है मोहाली में जुलरी शॉप में लूट का खुलासा पुलिस ने पांच बदमाश्यों को अरेस्ट किया दो पिस्टल दो और आठ कार्थू की बरामत पज़ाब के लुधियाना में प्रिटुल पंप में खड़ी गाड़ी में 22 लाक रुपे की चोरी हुई कार का पंच लगवा रहा था डाइबर बाइक सबार चोरों ने कार बैक से निकाल कर फरार हुए मौके पर पहुँची पुलिस ने सीजटी वी के जरिये पैचान करने की कुशिश की मौके माही में एंटी नार्कोटिक सेल की बड़ी कारवाई पांच ड्रग तसकरों को गिरफतार किया तसकरों से 30 लाट रुपे का एक M.D. ड्रग्स बरामत किया है तसकरों के खिलाफ N.D.P.S. Act के ताहद मामला दर्च पस्चि मंगाल के डॉमजूर में 165 किलो गाजा बरामत पुलिस ने दो तसकरों को गिरफतार किया पस्चि मंगाल के बैरकपूर में फारिंग एक शक्स को लगी गोली घायल शक्स का इलाज चारी हिमाचल पुदेश के शिमला में लगातार बढ़ रही है ड्रग तसकरी पुलिस ने पिछले 6 मैने में 470 ड्रग तसकरों को गिरफतार किया कोची में करनाटक पुलिस के चार अधिकारी अरेस्ट एक आरोपी से मांगी थी 10 लाग की रिश्वत अरेस्टिंग से बचाने का किया दावा इटाबा में दो लोगों ने आटो ड्राइवर की पिटाई की वारिल वीडियो पर पुलिस ने दर्च किया किस जान शुरू वेस्ट इंडिस ने पहले टी 20 मैच में भारत को चार रन से हराया पाँच मैचों की सिरीज एक शुने से आगे बढ़त की वेस्ट इंडिस ने भारत को 150 रन का टार्गेट दिया था भारती टीम 145 बना पाई भारत के लिए तिलग वर्मा ने सबस्यादा 49 रन मनाए सुरे कुमार यादव ने 31 रन मनाए इस्टान केशन शुमन गिल का नहीं चला बलना इशान ने 6 शुमन गिल ने 3 रन मनाए टीम इंडिया का मेडल ओर्डर भी रहा फेल कप्तान हार्दिक पांडिया उननी संजू सैंसन बारा अक्षर पटेल 13 रन मनाए वेस्टेंडिस के लिए कप्तान रोवन पावल ने 48 रन मनाए निकोलस पूरन 41 रन भारत के के लिए उजवंदर चैल और अर्शदीब ने 2-2 विकेट लिया हार्दिक पांडिया कुल्दीफ यादव को एक-एक विकेट मिला मुकेश कुमार और तिलग वर्मा ने T20 टरनाशनल में डेब्यू किया तिलग को कैप्टन हरदिक और मुकेश को यजवंदर चैल ने डेब्यू कैप दिये एशियन चैंप्टेंस ट्रॉफी में भारत ने चीन को हराया साथ-दो से शिकस्ति कैप्टन हर्मन प्रीट सिंग और वरुन कुमार ने दो-दो गोल दागे, सुखजित अकाश दिफ सिंग और मंदीप ने एक एक पूल किया युकरेन के खेरसों में रूस ने की शैलिंग अठारवी सदी का एक चर्चर बना निशाना रूसी शैलिंग में आट लोग हुए घायल, चर्च को जलने से बचाने की कोशिश में युकरेनी इमर्जनसी सर्विस के चार जवान घायल नक्षिन कोरिया में एक शक्स ने फुटपाद पर सो रहे लोगों पर चड़ाई कार पैदल चलने वालों पर चाकू से हमला किया सिर्फ ले शक्स के हमले में 14 लोग हुए हैं गायल, पाच कार से कुछले गए 9 लोग चाकू के हमले में गायल पुलिस ने हमलावर को किया गिरफ्तार फिलाल हमले की वज़े साफ नहीं, पुलिस ने आतंगवादी हमला करार दिया चीन में अब बंडराया, खानून टाइफून का खत्रा पूर्वी चीन के तटिये इलाकों में समुन्दर में उठ रही हैं, उची उची लहरे रशासे ने मच्छवारों को समुन्दर से दूर रहने की नसियत दी, तटिये इलाकों से लोगों को हटाने में जुटे हैं रहात करनी जापान में खानून टाइफून का कहर, ओकी नवा में तेज हवा और बारिश में 20 लोग खायल हुए उची नवा में तुफानी हवा से बिजली विवस्ता ठब, कई मकानों को पहुचा नुकसान, कई पेड उखडे उची नवा में तुफान और बारिश के वज़े से याताया थमी होंग कोंग के करीब 80 पर अटक होटल में फसे ताइवान पर भी मंडरा रहे खानून, टाइफून का खत्रा, लोगों को समुदरी किनारों ने सुरक्षित इस्थान पर भेजा ताइवान के समुदर में उठ रही हैं उची उची लहरे, जहाजों को किनारे पर रोका गया, मचवारों को समुदर से दूर रहने की नसिएट ग्रीस में गर्मी बनी मुसीवत, एथेंस में सेलानी कर रहे हैं हीट वेप का सामना दिलिप कुमार का पाली हिल का बंगला टूटेगा बनेगा लक्शुरी इस रेजिनल प्रोजेक्ट और म्यूजियम प्रियंका चोपड़ा का निक और बेटी मालती संगट वेकेशन खुबसूरत पोस्ट देते वे तस्वेरे सामने आई रन्वीर सिंग और करंच जोहर के साथ मस्ती करती नजर आयलिया वीडियो सोचल मेडिया पर वाइरल